कालका हलके में बिजली फाल्ट दूर करने के लिए क्या व्यवस्था की गई है? ठीक करने में लगते हैं आठ से दस घंटे। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने मानसून सत्र में कालका के मुद्दे उठाए। कालका हलके से कांग्रेस विधायक प्रदीप चौधरी ने सोमवार को हरियाणा विधानसभा में कालका के कई अहम मुद्दे उठाए, जिनका सरकार ने लिखित में जवाब दिया है। कालका हलके से विधायक प्रदीप चौधरी ने बताया कि उन्होंने विधानसभा सत्र में मुद्दे उठाते हुए कहा कि बिजली को लेकर सवाल किया गया कि कालका विधानसभा में बिजली के फॉल्ट दूर करने के लिए क्या व्यवस्था है, फॉल्ट दूर होने में आठ से दस घंटे क्यों लगते हैं और स्टाफ और अमले की कमी को लेकर सवाल किया गया तो बिजली मंत्री ने जवाब दिया कि पाँच खंभे और बहत्तर ट्रांसफार्मर बदले गए हैं और बताया कि एक कर्मचारी पहले से तैनात थे और सैंतीस बाद में लगाए गए। विधायक ने बरवाला ब्लॉक के बरौली में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट को लेकर स्थिति बारे पूछा तो बताया गया कि अभी संयंत्र नहीं चल रहा है, जल्द काम पूरा हो जाएगा।